तो चलिए आज बनाते हैं आलू चने की बहुत टेस्टी सब्जी और मैं अपने तरीके से आलू चने की सब्जी बनाऊँगी। यकीन मानिए एक बार खाने के बाद इसका स्वाद आप कभी नहीं भूलोगे, सच बता रही हूँ, काफी टेस्टी सब्जी बनने वाली है। सबसे पहले सरसों का तेल डाला, जीरा, तेज पत्ता और एक लाल मिर्च डालना है। दो मीडियम साइज के प्याज को बारीक काट के डालना है और इसे भून लेना है। मतलब प्याज को बहुत ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है, हल्का सा सॉफ्ट करना है, ज़्यादा कलर चेंज होने की ज़रूरत नहीं है। वैसे ये ग्रेवी बन जाएगी अगर ज़्यादा भूनोगे ना तो टेस्ट उतना यूनिक नहीं आएगा। हल्का सा भूनना है प्याज को। प्याज हमारा भून चुका है। अब इसके अंदर हम डालेंगे चने। ये जो सब्जी बनने वाली है ना, इसका टेस्ट एकदम अलग आएगा और बहुत ही तीखा चटपटा और मज़ेदार बनने वाला है। तो यहाँ पे लाल वाले चने लिए हमने और रात भर के लिए मैंने भिगो के रखा था। इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है चने की, आलू चने की सब्जी में। तो अब भी आलू चने की सब्जी बना रहे हो ना तो ये वाले चने का इस्तेमाल करो, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, आप काबुली चने का इस्तेमाल करिए, लेकिन जो टेस्ट इसमें आता है उसमें नहीं आता है। तो मैं जब भी सब्जी बनाती हूँ इस तरीके से तो मैं ये वाले चने का इस्तेमाल करती हूँ और इसमें ये सब्जी काफ़ी मज़ेदार बनती है। तो हल्का सा चने को भूनना है और अब इसके अंदर हम डालेंगे नमक। नमक डालने से होगा क्या कि जो प्याज है ना वो अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा और ग्रेवी बन जाएगी प्याज की। तो मतलब चने भी पकते रहेंगे और प्याज भी सॉफ्ट होते रहेगा। थोड़ी देर ढक के इसे चने को प्याज के साथ पकाना है और बस देखिए कितना बढ़िया से ये चने प्याज के साथ पक चुके हैं। उसके बाद हम इसके अंदर डालेंगे आलू। तो बड़े साइज के दो आलू लिए थे, इसका छिलका हटा के और बड़े बड़े पीसेस में कट किए थे, ताकि ये सब्जी ना जब बनाए ना तो जैसे उबले चन उबले आलू को हम काटते हैं ना बड़े बड़े पीसेस में, वैसे काटना बड़े बड़े पीसेस में आलू को, ताकि ये सब्जी मतलब देखने में भी अच्छा लगे और टेस्ट तो काफ़ी यूनिक आने वाला है। यहाँ पे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च को डाल के एक बढ़िया सा पेस्ट रेडी किया था, थोड़ा सा पानी डाल के मिक्सी जार में, और वो पेस्ट हम इस सब्जी के अंदर डालेंगे। मिक्स करके थोड़ी देर पका लेंगे और फिर थोड़ी देर ढक के पकाएँगे। इससे क्या है ना, ये आल अदरक, लहसुन, आलू और ये जो चने हैं ना साथ में पकेंगे ना तो मतलब टेस्ट अलग आएगा। तो यहाँ पे सारी चीज़ों को पकाया, मसाले भुन चुके हैं। ये देखिए अच्छे से इसका जो एक्स्ट्रा पानी था वो सूख चुका है, मतलब ज़्यादा और पकाने की हमें ज़रूरत नहीं है। अब इसके अंदर एक चीज़ डालने वाली वो है टमाटर। तो मैंने बड़े वाले टमाटर का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करी, है चेरी टमाटर है जो मेरे बा, बाड़ी में है, मतलब मेरा जो किचन गार्डन है ना उसमें ना ये खाने के लिए जो टमाटर लगते हैं ना बहुत मीठे, बहुत स्वादिष्ट होते हैं, मतलब बहुत खट्टे भी नहीं होते हैं, बहुत मीठे भी नहीं होते। इस टाइम में मैं डाल रही हूँ। ये हल्का सा कच्चा है, मतलब मिठास भी है इसमें, खट्टापन भी है, जो सब्जी में यूनिक टेस्ट लाएगा। आपके पास नॉर्मल वाला जो पका हुआ टमाटर है ना, लाल लाल टमाटर, वो काट के डाल देना। मेरे पास ये था, डाल दिया और मैंने काटा नहीं, ऐसे भी वो एकदम सॉफ्ट हो जाएगा और ग्रेवी बन जाएगी इसकी। तो यहाँ पे थोड़ा सा एक चम्मच मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाला है, एक चम्मच यहाँ पे धनिया पाउडर, आधा चम्मच मैंने डाला है इसमें छोले मसाले, थोड़ा सा हल्दी का पाउडर डाला है और फिर थोड़ा सा कसूरी मेथी डाला है क्रश करके हाथों से। अब सारी चीज़ों को मिक्स करके मसालों के साथ टमाटर, आलू और चने को पकाएँगे अच्छे से। इसका कलर जब चेंज हो जाएगा, हल्का सा भुन जाएगा तो आपको दिखने में लगेगा कि हाँ हमारा सब्ज़ी जो है अच्छे से भुन चुका है तो फिर पानी डालेंगे। ये देखिए कलर चेंज हो चुका है, हमारे टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं, अब इसके अंदर हम डालेंगे पानी। पानी अब बहुत ज़्यादा डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत हम ना ग्रेवी वाली सब्ज़ी नहीं बना रहे हैं, बहुत सूखी भी नहीं बना रहे हैं, मीडियम मतलब जो ना सूखी हो ना ग्रेवी हो ज़्यादा। अब थोड़ा सा गरम मसाला डाला इसमें अच्छे से मिक्स करके और ढक के थोड़ी देर से हम पका लेते हैं। वैसे चने और आलू दोनों अच्छे से पक चुके हैं थोड़े थोड़े भूनने के दौरान। ये देखिए कितनी अच्छी खुशबू आ रही है और कितने, कितना अच्छा दिख रहा है ये सब्ज़ी। और सच बताऊँ ना तो इसका टेस्ट सच में बहुत अलग आता है। और एक और चीज़ मैं इसके अंदर डालने वाली हूँ, सब्ज़ी तो अच्छे से पक चुकी है। अब आप सोचोगे कि भाई सब्ज़ी पकने के बाद मैं इसमें प्याज क्यों डालूँगी? तो मैंने ना, जैसे पनीर में हम प्याज डालते हैं ना तो ज़्यादा प्याज को सॉफ्ट नहीं करना होता है। देखने में लगे कि हाँ प्याज है तो मैंने ना प्याज को काट काट के ऐसे और रखा था। और अब इस सब्ज़ी में मैं ये प्याज डाल रही हूँ। सच बताऊँ तो मैंने इसे बना के कितनी बार खाया और सच में यूनिक टेस्ट आता है। इससे कि ना प्याज एकदम बारीक बारीक रह जाता है और प्याज जो है ना, इस टाइम में प्याज डालने पे इसमें एक अलग सा टेस्ट आता है। तो मतलब मिक्स किया प्याज और ढक के दो मिनट पकाना है। बस प्याज को सॉफ्ट होने तक पकाना है, हल्का सा सॉफ्ट होने तक। जैसे हम सोयाबीन चिल्ली में डालते हैं ना कि प्याज को हल्का सा एकदम पकाना है, बिल्कुल। तो यहाँ पे देखिए मैंने ढक के दो मिनट पकाया और प्याज सॉफ्ट हो गया हल्का सा। खुशबू काफ़ी अच्छी आ रही है सब्ज़ी की। हरी धनिया ढेर सारा काट के रखा था और ताज़ी ताज़ी हरी धनिया भी लाई हूँ, ताज़ा मतलब बाड़ी से। और इसका टेस्ट और अच्छा लगता है जब आप सब्ज़ी में डालो तो अच्छे से मिक्स किया और ये देखिए हमारी सब्ज़ी बन के रेडी हो चुकी है। तो इस तरीके से आप आलू, चने और प्याज की सब्ज़ी बना के ट्राई करो, घर वालों को खिलाओ। सच में उंगलियाँ चाटते रह जाएँगे घर वाले, इतना पसंद आएगा। और आप भी कमेंट करके बताना आपको ये सब्ज़ी की रेसिपी कैसी लगी। अगर पसंद आए तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ज़्यादा से ज़्यादा लोग पर शेयर कर दीजिएगा।